Padmini Ekadashi 2023 पद्मिनी एकादशी से इन राशियों के शुरू होंगे अच्छे दिन, मिलेगी नौकरी, व्यापार में तरक्की, होगा बम्पर लाभ। हिंदू पंचांग के अनुसार 18 जुलाई 2023 से अधिक मास या मलमास शुरू हो चुका है। हिंदू धर्म में इसका विशेष महत्व है क्योंकि यह हर तीन साल में एक बार आता है। साल में पड़ने वाली 24 एकादशियों में से अधिक मास में पड़ने वाली यह विशेष पद्मिनी एकादशी भगवान विष्णु को समर्पित है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पद्मिनी एकादशी भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है, इसलिए सभी भक्तों को पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ इस एकादशी का व्रत करना चाहिए। पंचांग के अनुसार पद्मिनी एकादशी का व्रत 29 जुलाई 2023 दिन शनिवार को है। यह व्रत पापों से मुक्ति पाने के लिए शुभ माना जाता है। वन मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए पद्मिनी एकादशी आनंददायक रहने वाली है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा और जो लोग बैंकिंग क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनकी पदोन्नति हो सकती है और वे बचत योजनाओं में भी अच्छा पैसा लगाएंगे। खान पान पर पूरा ध्यान दें। आपके घर पर किसी मेहमान का आगमन हो सकता है और परिवार में किसी सदस्य के सेवानिवृत्त होने के कारण परिवार में उनके लिए किसी पार्टी का आयोजन किया जा सकता है। मेष राशि वाले आर्थिक और मानसिक तनाव से परेशान हैं तो पद्मिनी एकादशी पर नारायण कवच का पाठ करें। मान्यता है इससे धन लाभ के योग बनते हैं और मन को शांति मिलती है। टू वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए पद्मिनी एकादशी एक के बाद एक खुशखबरी लेकर आने वाली है। आप अपने परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित हो सकते हैं, लेकिन आपको बच्चों के करियर पर ध्यान केंद्रित रखना चाहिए, अन्यथा समस्या होगी और आपका कोई पुराना काम लंबे समय से रुका हुआ हो सकता है। वृषभ राशि का वैवाहिक जीवन सुखमय नहीं है तो पद्मिनी एकादशी पर आप पति पत्नी मिलकर केले के पेड़ की सात परिक्रमा करें। साथ ही पेड़ में जल में हल्दी मिलाकर चढ़ाएं। इससे शादीशुदा जिंदगी में मिठास आती है। थ्री मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को पद्मिनी एकादशी के दिन अपनी आय और व्यय में संतुलन बनाए रखना होगा, अन्यथा बाद में परेशानी होगी। विदेश में रहने वाले रिश्तेदारों से फोन कॉल के जरिए आपको खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। यदि आप किसी कानूनी मामले में आगे बढ़ते हैं तो यह आपके लिए बेहतर रहेगा और छात्रों की उच्च शिक्षा का मार्ग प्रशस्त होगा और आप अपने काम में व्यस्त रहेंगे। पद्मिनी एकादशी का संयोग तीन साल में एक बार आता है, ऐसे में मिथुन राशि वालों को इस दिन विष्णु जी की पूजा में आंवला ज़रूर अर्पित करना चाहिए। इससे आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। चार। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए पद्मिनी एकादशी धन संबंधी मामलों में अच्छी रहने वाली है और कार्यक्षेत्र में आपको कोई बड़ी उपलब्धि मिल सकती है तो यह आपके लिए बेहतर रहेगा। आर्थिक मामलों में कर्ज देने से आपको बचना होगा, अन्यथा परेशानी हो सकती है। कर्क राशि वाले पद्मिनी एकादशी के दिन घर में दक्षिणावर्ती शंख की स्थापना करें। विधि विधान से इसकी पूजा के बाद तिजोरी में रख दें। मान्यता है, इससे कभी धन की कमी नहीं रहेगी। पाँच। सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए पद्मिनी एकादशी कुछ बड़ी उपलब्धियाँ लेकर आने वाली है। आप विभिन्न क्षेत्रों में प्रभावशाली रहेंगे और महत्वपूर्ण प्रस्तावों को समर्थन मिलेगा। अगर आप किसी काम में ढिलाई बरतेंगे तो आगे चलकर आपको परेशानी होगी। आप किसी बड़े लक्ष्य के प्रति समर्पित रहेंगे और कार्यक्षेत्र में आपकी योग्यता के अनुरूप काम मिलने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। पद्मिनी एकादशी के दिन किया दान व्यक्ति को जीते जी समस्त सुख दिलाता है और मृत्यु के बाद उसे स्वर्गलोक में जगह मिलती है। सिंह राशि वाले इसके लिए गौ दान करें। सिक्स। कन्या राशि पद्मिनी एकादशी। कन्या राशि वालों के लिए धार्मिक कार्यक्रमों में शामिल होकर शुभ कार्य करने का रहेगा। आप विभिन्न कार्यों में तेजी दिखाएँगे और नया वाहन भी खरीद सकते हैं। आज आपको सबके साथ जुड़ने में सफलता मिलेगी। परिवार के किसी सदस्य से आपको कोई अच्छी जानकारी मिल सकती है। यदि दाम्पत्य जीवन में लंबे समय से कोई बाधा चली आ रही थी तो वह भी आज दूर हो जाएगी। कन्या राशि के जातक नौकरी में पदोन्नति पाना चाहते हैं तो पद्मिनी एकादशी पर अनाथालय में गरीब बच्चों को अन्न और वस्त्र का दान करें। इससे तरक्की की राह आसान होती है। ध्यान रहे, दान निस्वार्थ भाव से होना चाहिए। सात। तुला राशि पद्मिनी एकादशी के दिन तुला राशि के जातकों को स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा, अन्यथा कुछ परेशानियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। आपको अपने खान पान पर ध्यान देना चाहिए और सात्विक भोजन करना चाहिए। भावनात्मक मामलों में जल्दबाजी न करें। किसी अजनबी से मुलाकात हो सकती है। अपने निजी मामलों में समझदारी से आगे बढ़ें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तुला राशि के लोग पद्मिनी एकादशी पर गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें, इससे पितृदोष दूर होगा और पूर्वजों की आत्मा को शांति मिलेगी। एट वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए पद्मिनी एकादशी महत्वपूर्ण रहने वाली है। मन से रिश्ते मजबूत होंगे और निजी जीवन सुखमय रहेगा। व्यापार के मामले में अच्छा रहने वाला है। आज कोई बड़ी उपलब्धि मिलने से आप प्रसन्न रहेंगे, लेकिन सभी का सहयोग भी बना रहेगा। आपको किसी मित्र के स्वास्थ्य की चिंता हो सकती है। विद्यार्थी अपनी परीक्षाओं की तैयारी में व्यस्त रहेंगे, तभी उन्हें सफलता मिल सकेगी। वृश्चिक राशि के लोग पद्मिनी एकादशी पर संतान की उन्नति के लिए विष्णु जी को तुलसी की माला अर्पित करें और 108 बार ओम अच्युताय नमः मंत्र का जाप करें। नौ धनु राशि। पद्मिनी एकादशी का दिन धनु राशि के जातकों के लिए अच्छे धन लाभ का संकेत दे रहा है। आपको कोई नई संपत्ति मिल सकती है और आपको अपनी दिनचर्या बनाए रखनी चाहिए। अगर आप घर परिवार की जिम्मेदारियों से पीछे हटेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। आपके कुछ प्रतिस्पर्धी आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे, जिसे आपको नजरअंदाज करना होगा। कानूनी मामलों से राहत नहीं मिल रही या फिर विरोधी काम के बीच बाधा डाल रहा है तो धन राशि वाले पद्मिनी एकादशी पर 11 हल्दी की गांठ और पीताम्बर श्रीहरि को चढ़ाएं। अब शुभ कार्य पर जाने से पहले पूजा में चढ़ाई हल्दी की एक गांठ साथ लेकर जाएं। मान्यता है इससे बिना विघ्न के कार्य पूरे होते हैं। दस। मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए पद्मिनी एकादशी शुभ रहने वाली है। आपको छोटे मोटे मुनाफे के अवसरों को पहचानना होगा और उन पर अमल करना होगा और आप दोस्तों के साथ कुछ मनोरंजन कार्यक्रमों में भाग ले सकते हैं। अगर आप अपनी ऊर्जा सही काम में लगाएंगे तो आपके लिए बेहतर होगा और आपके कुछ बड़े लक्ष्य पूरे हो सकते हैं। आपको एक के बाद एक अच्छी खबरें सुनने को मिलती रहेंगी। आरोग्य और धन की प्राप्ति के लिए मकर राशि वालों को पद्मिनी एकादशी पर विष्णु चालीसा का पाठ करना चाहिए। ग्यारह। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए पद्मिनी एकादशी सुख सुविधाओं में वृद्धि लेकर आने वाली है और आप कार्यक्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करेंगे और कोई भी काम समय पर पूरा करेंगे। बिजनेस के कामकाज को लेकर अगर आप किसी परेशानी का सामना कर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप किसी अनुभवी व्यक्ति से बात करें और कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी लीक न होने दें, अन्यथा कोई इसका फायदा उठा सकता है। नौकरी की तलाश में बार बार असफलता मिल रही है तो कुंभ राशि वाले पद्मिनी एकादशी पर हवन करें और इसमें विष्णु सहस्त्रनामों का पाठ करें। ब्राह्मण भोजन कराएं। सफलता के योग बनेंगे। बारह। मीन राशि। मीन राशि के लोगों के लिए पद्मिनी एकादशी का दिन सामाजिक क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। निजी मामलों में आप सोच समझकर आगे बढ़ें, आपकी हिम्मत बढ़ सकती है। आत्मविश्वास को बढ़ावा मिलेगा। दूर रहने वाले किसी रिश्तेदार से आपको कोई अच्छी सूचना सुनने को मिल सकती है। मीन राशि वालों को पद्मिनी एकादशी के दिन वैजंती का फूल चढ़ाना चाहिए। इससे अखंड सौभाग्य का वरदान मिलता है और व्यक्ति संतान सुख भोगता है।